हेलो फ्रेंड्स, आज की हेल्थ टॉक का विषय जो हमने रखा हुआ है वो बहुत छोटी सी प्रॉब्लम है देखने के लिए तो, लेकिन काफ़ी पेनफुल रहती है और जो है इसके साथ आपकी बहुत सारा जो है रूटीन भी डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि ये जो है मेनली आपकी आईज़ को डिस्टर्ब करती है और क्योंकि आपकी आँख को डिस्टर्ब करती है तो आप जो है बहुत इरिटेंट फील करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम जो बात करने वाले हैं मेनली आँख में होने वाली Stye के बारे में बात कर रहे हैं, जिसको जो है हॉर्डियोलम भी कहा जाता है और आम भाषा में आप इसे Anjanhari के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है कि जो Stye की प्रॉब्लम है वो आपकी आँख में हो रही है, तो ये जो है आपके आँख के अंदर वाली साइड भी हो सकती है और बाहर भी हो सकती है। मेनली जो है ये आपके आई लिड्स को अफेक्ट करती है। तो आपने देखा भी होगा कि जब Stye हो जाती है तो आपको आँख इवन बंद करने में भी बहुत दिक्कत होती है। तो इसमें जो है आँख जब ये Stye पक जाती है तो इसमें जो है पस की कलेक्शन भी होती है, पेनफुल तो ये है ही है। तो आज हमने इसलिए यही टॉपिक रखा है क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत फ्रीक्वेंटली जो है Stye की प्रॉब्लम होती है और जो है वो पता नहीं कितने ही जो है इलाज इसके कर लेते हैं, लेकिन फिर भी वो समस्या जो है उनकी ठीक नहीं हो, हो रही होती है। तो आइए जानते हैं कि हमें क्या करना चाहिए जब भी हमें जो है ये Stye की प्रॉब्लम हो जाए। तो सबसे पहले जो है इसके सिम्टम्स को ही जान लेते हैं। तो सिम्टम जिन्होंने भी Stye की प्रॉब्लम को फेस किया है वो अच्छे से जानते ही हैं कि ये पेनफुल रहती है। आपकी आँख में जो है आईलिड में एक लंप जैसा बन जाता है और आपकी आईलिड में जो है स्वेलिंग आ जाती है और जो है स्वेलिंग के कारण से इसमें बहुत पेन रहता है और आप ज़रा सा भी टच करेंगे तो जो है दर्द बढ़ता है, तो जिसको हम मेडिकल टर्म्स में हम टेंडरनेस कहते हैं। और इसके अलावा फ्रेंड जो है आपको जो आपकी आईलिड्स हैं इनके ऊपर क्रस्ट जम जाती है और जब आप सो कर उठते हैं तो आपको जो है अपनी आँख चिपकी हुई सी इसमें महसूस होती है। आँख में काफ़ी रेडनेस भी इसमें दिखाई देती है, बहुत बर्निंग सेंसेशन आपको लगता है कि आपकी आंखें जल रही हैं, आँख में बहुत इचिंग होती है, आँख जो है ऐसा गिरी हुई सी आपको महसूस होती है, मतलब आप नहीं चाहते हैं तो भी जो आपको ऐसा लगता है कि आपकी आँख बंद हो रही है।
बहुत लोगों को जो है विजन की क्लैरिटी भी कम हो जाती है, ब्लर्ड जैसा दिखाई देता है, लाइट आपको अच्छी नहीं लगती है इसमें। और ऑब्वियसली जो है आपको आँख जो है ब्लिंक करने में दिक्कत होती है, आँख से पानी आता रहता है। तो इतने सारे सिम्टम होते हैं एक छोटे से लंप से जो है जो आपकी आँख में हो जाता है। और जनरली आपने देखा होगा कि इससे जो है एक बार में एक ही आँख इफ़ेक्ट होती है। बहुत कम ऐसा होता है कि दोनों आँखों में एक साथ stye हो जाए और बहुत लोगों को ऐसा होता है कि एक ही आँख में एक साथ कई सारी stye बन जाती हैं। तो इस प्रॉब्लम के बारे में जो है आज हमने क्योंकि बात करनी है तो ऐसा है फ्रेंड्स, इसमें जो है सिम्टम के साथ साथ पहले एक बार कॉज भी देख जान लेना ज़रूरी है कि बार बार अगर हो रही है तो ऐसा क्या हो जाता है कि जो है ये रुकती ही नहीं है, या आ, हो सकता है हमारी भी जो कुछ कमी हो इसमें कि हम अपनी आँखों का ध्यान अच्छे से नहीं रखते हैं तो आपको जो है stye की प्रॉब्लम हो जाती है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि जो आँख में इस तरीके का इन्फेक्शन होता है वो बैक्टीरिया की वजह से है, जिसको हम स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया कहते हैं। तो ये बैक्टीरिया जो है हमारी आँख में एक ऑयल ग्लैंड है, उसके जो है हेयर फॉलिकल्स को अफेक्ट करता है, जिससे ये ग्लैंड या ये फॉलिकल्स जो हैं उसमें जो है डेड स्किन सेल से जो है ये फॉलिकल जो है भर जाते हैं, मतलब क्लॉग हो जाते हैं। और जो है कभी-कभी इसमें जो है बैक्टीरिया ही ट्रैप हो जाएगा वो, जो आगे जाके जो है आँख में इन्फेक्शन करता है, जिसकी वजह से ये स्वेलिंग हो रही है और ये पेनफुल लंप बनता है। तो आप समझ ही सकते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो आपको अपनी आँख का कितना ज़्यादा इसमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो अगर आप अपनी आँखों की केयर अच्छे से नहीं करते हैं तो बार-बार ये बैक्टीरिया जो है आपकी आँख को इफ़ेक्ट करके जो है उसकी जो है फॉलिकल्स को जो क्लॉग कर देगा और जो है आपको रिपीट पे ये stye की प्रॉब्लम होती रहती है। तो किन लोगों को होती है और आपको अपनी आँख का इसमें क्या ध्यान रखना है, अब इस बारे में बात करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए जो है सबसे पहले एक तो आपने जो है कोई भी एक्सपायरी डेट के कॉस्मेटिक्स अपनी आइज़ में यूज़ नहीं कर, करने हैं। तो ये लेडीज़ को जो है ख़ास तौर से ध्यान रखना है कि आपके अगर कॉस्मेटिक्स जो हैं जो भी आप आइज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो अगर वो एक्सपायर हैं तो आप उनको यूज़ ना करें। सेकेंडली जो है सोने से पहले वैसे तो आपको पूरा ही मेकअप उतारना ही चाहिए, लेकिन ख़ास तौर से जो है आपको अपना आई मेकअप ज़रूर ही उतारना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड जो लोग कॉन्टैक्ट लेंस पहनते हैं उनको कॉन्टैक्ट लेंस जो है अपना पहनने से पहले उसको डिसइनफेक्ट कर लेना चाहिए। अगर आप उसको डिसइनफेक्ट नहीं करेंगे तो भी जो है इस stye की प्रॉब्लम बनी रहती है।
इसके बाद जो है, अगर जो है आप अच्छी डाइट नहीं लेते हैं, पुअर न्यूट्रिशन है आपकी, तो भी जो है आपको stye होने का रिस्क बना रहता है। अच्छे से अगर आप सोते नहीं हैं, प्रॉपर नींद नहीं आपकी छः से आठ घंटे की पूरी हो रही है, तभी भी इस तरीके की दिक्कत हो सकती है। इसके बाद फ्रेंड्स एक चीज़ और है कि stye जो है अगर घर में किसी एक व्यक्ति को है और अगर आप उसका सामान जैसे टॉवल वगैरह यूज़ करते हैं तो भी जो है एक से दूसरे व्यक्ति को stye हो सकती है। तो आपने इस चीज़ का भी बहुत इम्पॉर्टेंटली ध्यान रखना है कि आपने एक दूसरे का सामान भी इसमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो ये तो हुई फ्रेंड्स कि हमें इसमें क्या प्रिवेंशन रखनी है, कौन लोग ज़्यादा रिस्क पे रहते हैं। तो इसके बाद जो है हमने इसका ट्रीटमेंट पार्ट की अगर हम बात करते हैं आयुर्वेद के अनुसार, तो आयुर्वेद में जो है stye को जो है अंजनामिका के नाम से जो है जान जाना जाता है। और आयुर्वेद के अनुसार जो पित्त दोष और रक्त धातु इसमें जो है दूषित हो जाती है और बाकी के दोषों को भी जो है दूषित करती है और इस प्रकार का लंप जो है बन जाता है। तो इसका ट्रीटमेंट के लिए जो है आयुर्वेद में बताई गई हैं कुछ बहुत छोटी छोटी रेमेडीज़ हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं और मेडिसिन तो ऑफ कोर्स है ही। तो हम पहले रेमेडीज़ की बात करते हैं। एक बहुत कॉमन रेमेडी है तो वो ये है कि आप जो है हल्का गर्म पानी ले लीजिए, क्योंकि इसमें जो है आँख बहुत चिपकती है, बहुत सूजन और रेडनेस वगैरह है, तो उसको कम करने के लिए हमने ये ये रेमेडी यूज़ करनी है। तो आप जो है थोड़ा कोसा गर्म पानी ले लीजिए, उसमें एक साफ़ कपड़ा डिप करिए और जो है उस कपड़े को अच्छे से निचोड़ कर अपनी आँख को जो है आपने उससे सेकना है। इसको जो है हॉट वाटर कंप्रेस कहा जाता है, जिससे आपकी आँख जो है क्लीनिंग भी हो जाएगी और उसकी स्वेलिंग और जो है रेडनेस है उसमें भी जो है कमी आएगी। और ऐसा आपने जो है 10 से 15 मिनट दिन में 3-4 बार करना है, तो इससे आपको काफ़ी आराम महसूस होगा। गर्म पानी के साथ साथ जो है आप टी बैग का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जो है इस तरह के कंप्रेस जो है टी बैग को गर्म करके भी जो है अपनी आइज़ को दे सकते हैं। ख़ास तौर से जो है ब्लैक टी बैग्स जो हैं वो इसमें काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो आप जो है ये रेमेडी भी जो है अपनी आँख को आराम देने के लिए कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें जो है आप त्रिफला पाउडर से भी अपनी आँखें वॉश कर सकते हैं। एक चम्मच त्रिफला पाउडर को आप जो है एक गिलास गर्म पानी गर्म पानी में थोड़ा सा भिगो दीजिए और वो पानी का टेम्परेचर नॉर्मल आने के बाद जो है उस पानी को आप छान करके जो है इस्तेमाल करिए अपनी आइज़ को वॉश करने के लिए। इससे भी आंखों को काफ़ी ज़्यादा इसमें आराम मिलता है।
और जो है फ्रेंड्स इसमें एक और जो है थेरेपी की जाती है जिसको हम जो है नेत्र धारा का भी नाम दिया गया है। और अगर हम आम भाषा में बात करें तो इसको जो है सिंपली आप जो है अपनी आँख में जो है इसमें घी या फिर जो है शहद का इस्तेमाल जो है अपनी आँख को लुब्रिकेट करने के लिए इसमें कर सकते हैं। तो ये प्रोसीजर आप चाहे तो किसी पंचकर्म सेंटर पे करा सकते हैं या सिंपली भी आँख में घी डालना इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। आप हल्का जो है घी को थोड़ा गर्म कर लीजिए ताकि वो मेल्ट हो जाए और जो है वो मेल्टेड घी नॉर्मल टेम्परेचर में जो है आप अपने आँख में जो है डाल के थोड़ी सी देर अपनी आँख को उसमें डिप करेंगे तो आपको जो है उससे काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। तो ये कुछ टिप्स हैं जो आप Home Remedies के तौर पे जो हैं अपनी stye की प्रॉब्लम के लिए कर सकते हैं, जिससे आपकी आँख की जो इरिटेशन है उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स जो है मेडिसिन के तौर पे कुछ बहुत अच्छी मेडिसिन है जो इसमें काम करती हैं। तो आप जो है इसमें काचनार गूगल का इस्तेमाल कर सकते हैं। वृद्धिवादिका वटी इसमें आपको बहुत अच्छा काम करती है। इसके बाद फ्रेंड्स त्रिफला घृत जो है आँखों के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन बताई गई है और उसके साथ जो है आप सप्तामृत लौ का इस्तेमाल कर सकते हैं और त्रिफला चूर्ण का प्रयोग जैसा कि हमने आपको बताया ही अपने आप आँखों को जो है आप वॉश करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये सारे मेडिसिन्स और जो है Home Remedies का इस्तेमाल करके आप अपनी stye की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं और अपनी आँखों को जो है स्वस्थ रख सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.